तो गाइज़ अगर आपके घर में भी कोई पुराना laptop या पुराना Computer पड़ा हुआ है जिसको आप यहाँ पे यूज़ नहीं करते हो, अब स्लो काम करता है तो यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाते होगे because यहाँ पुरानी चीज़ें लगी होती है, पुराना प्रोसेसर वगैरह लगा होता है, पुराने पार्ट्स वगैरह लगे होते हैं। तो आज की इस वीडियो को देखते रहिए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पे उस पुराने Computer या पुराने laptop को आप एक Smart TV में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो, यानी कि laptop या Computer को आप टीवी कैसे बना सकते हो। वहाँ पे आप ओ टी टी ऐप्स वगैरह एंजॉय कर सकते हो, प्ले स्टोर से बहुत सारे ऐप्स इंस्टॉल कर सकते हो, गेम्स वगैरह खेल सकते हो और बहुत फास्ट काम करेगा। तो ये कैसे करने वाला है आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ और यहाँ पे आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप कैसे कर सकते हैं। तो चलिए जल्दी से इस वीडियो को शुरू करते हैं।
गाइज आप लोग को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो लिंक्स मिल जाएंगी, दोनों में से दोनों ही एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। दो सॉफ्टवेयर है। पहला जो सॉफ्टवेयर है वो Grub2win का है, जो अभी आपको यहाँ पे स्क्रीन पे देखने को मिल रहा है। तो इसको यहाँ पे इस तरह से इंस्टॉल करना है। तो यहाँ पे जो सेटअप होगा उसको ओपन करके इस तरह से यहाँ पे इंस्टॉल कर लेना है। तो पहले एक फाइल यहाँ पे डाउनलोड होगा, वो जैसे यहाँ पे डाउनलोड होकर कंप्लीट होता है, कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर नेक्स्ट में आप लोग क्या करना है कि नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा सेटअप का, तो उस पर क्लिक कर दो और क्लिक करने के बाद बस थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे जैसे ये सक्सेसफुल यहाँ पे कंप्लीट होता है, उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको क्लोज द सेटअप प्रोग्राम का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ इसमें सिंपल आपको क्लिक करके इस एप्लीकेशन को यहाँ पे क्लोज कर लेना है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का जो है वो नेक्स्ट पेज में देखने को मिलेगा, जहाँ पे जो एप्लीकेशन होगा वो ओपन हो जाएगा यहाँ पे इस तरह से, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे दो फाइल डाउनलोड करने को बोला था। तो दूसरा जो फाइल होगा एंड्रॉयड का, उसको यहाँ पे आपको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। एक्सट्रैक्ट करने के बाद फोल्डर में आपको कुछ इतनी फाइल्स देखने को मिल जाएंगी। अभी सिंपल सा क्या करना है कि Grub2win वाले यहाँ पे सॉफ्टवेयर में वापस से जाना है। तो Grub2win वाले सॉफ्टवेयर में वापस आने के बाद नीचे आपको मैनेज बूट मेन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद ऊपर आपको ऑप्शन मिलता है ऐड ए न्यू एंट्री, तो उस पर सिंपल से आप क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का पॉपअप आएगा, लेफ्ट साइड में टाइप का ऑप्शन होगा, तो एंड्रॉयड को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद टाइटल में आप कुछ भी यहाँ पे डाल सकते हो, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ Android TV. और यहाँ पे इसके बाद यहाँ पे आपको नीचे ऑप्शन मिलता है कर्नल का, नीचे देख सकते हो यहाँ पे द कर्नल एंड्रॉयड पाथ। यहाँ पे आपको क्या करना है कि जहाँ पे आपका एंड्रॉयड एक्सट्रैक्टेड फोल्डर था, जो मैंने यहाँ पे एक्सट्रैक्ट करने के लिए बोला था, उस फोल्डर में जाना है और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे एक फाइल मिलेगी आपको कर्नल करके, तो उसको सेलेक्ट कर लेना है, उसको ओपन कर लेना है। उसके बाद सिंपल से आपको क्या करना है कि अप्लाई करना है और यहाँ पे ओके कर देना है। देन यहाँ पे आपको अप्लाई करना है, फिर ओके करना है। उसके बाद यहाँ पे जो आपको पेज देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको क्लोज करना है, क्लोज का नीचे ऑप्शन रहेगा, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको एक डायलॉग बॉक्स मिलेगा, यहाँ पे आपको इसको नो कर देना है। तो नो करने के बाद आपको क्या करना है, आपका Computer या laptop जो भी है उसको रीस्टार्ट करना है। तो रीस्टार्ट करने के बाद देख सकते हो हमारा Computer जो है वो स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा अभी विंडोज़ को स्टार्ट करने का, मतलब आपका जो भी यहाँ पे ऑपरेटिंग सिस्टम है। उसके बाद Grub2 for Windows का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो नीचे वाला जो ऑप्शन है Grub2 for Windows, उसको आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे आप उसको सेलेक्ट करके यहाँ पे ओके करते हो, उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा आपको Android TV को स्टार्ट करने का। देख सकते हो यहाँ पे Android TV को स्टार्ट करने का ऑप्शन मिल गया है। तो उसको सेलेक्ट करके बस आपको यहाँ पे उसको ओके करना है। और जैसे यहाँ पे ओके करते हो आपका जो एंड्रॉयड होगा वो स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा, यानी कि लोड होना यहाँ पर शुरू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे थोड़ा सा कुछ इस तरह का आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा, काफ़ी सारी यहाँ पे फाइल्स वगैरह लोड होंगी। और जैसे यहाँ पे लोड होता है उसके बाद आपको यहाँ पर जो है यहाँ पर आपको गूगल का ऐसा लोगो देखने को मिलेगा बिकॉज ये गूगल टीवी का ओएस है, यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम है, इसी कारण से यहाँ पे गूगल देखने को मिल रहा है। आप बहुत सारे एंड्रॉइड ऑपरेटिंग सिस्टम डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। मैंने यहाँ पे स्पेशली गूगल का ही यहाँ पे डाउनलोड किया है। तो नेक्स्ट में आपको क्या करना है कि इसको सेटअप करना है, यहाँ पे लैंग्वेज वगैरह सेलेक्ट करना है, फिर वाईफाई वगैरह से इसको कनेक्ट करना है और सिंपल सा आपको यहाँ पे कुछ कुछ चीज़ें पूछी जाएंगी, उसको यहाँ पे जवाब दे देते आपको यहाँ पे आगे बढ़ना है। तो सारा सेटअप वगैरह कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोग को देखने को मिलेगा। बिल्कुल Smart tv जैसा यहाँ पे इंटरफेस देखने को मिल रहा है, जहाँ पे ऐप्स वगैरह है, यूट्यूब वगैरह है, डिज्नी हॉटस्टार वगैरह, काफ़ी सारी एप्लीकेशन यहाँ पे दी होती हैं। आप प्ले स्टोर भी यहाँ पे दिया होता है, तो प्ले स्टोर से आप बहुत सारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं यूट्यूब आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। तो यूट्यूब यहाँ पे कुछ इस तरह दिखता है, जो आपका Smart TV Android TV में जिस तरह शो करता है, तो बिल्कुल ऐसा ही यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, ठीक है, सेम टू सेम। तो यहाँ से आप जो है वो यूट्यूब वगैरह वीडियो वगैरह देख सकते हो। तो यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर दिया गया है, तो गूगल प्ले स्टोर से कोई गेम वगैरह डाउनलोड करते हैं। यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारी एप्लीकेशंस है, lot of applications are there in the Play Store. और इसी के साथ यहाँ पे कोई गेम वगैरह डाउनलोड करते हैं तो नीचे यहाँ पे देख सकते हो एसफॉल्ट है और एक कोई गेम है, तो एसफॉल्ट को डाउनलोड करने में काफ़ी टाइम लग जाएगा फिलहाल, अभी मेरा नेट थोड़ा सा स्लो है। तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल करता हूँ बीच बगी करके इस एप्लीकेशन को और ये जो गेम है उसको, और इंस्टॉल करने के बाद इसको खेलते हैं। तो गाइज गेम हमारी हो चुकी है डाउनलोड, अब इसको करते हैं प्ले और देख सकते हो गेम स्टार्ट हो चुकी है। और अभी कुछ इस तरह का यहाँ पे इंटरफेस दिखा रहा है कि टच के साथ खेलना चाहोगे ऐसे या फिर अपने स्मार्टफोन को इस तरह से करना चाहोगे, तो स्मार्टफोन तो है नहीं, Android TV है, तो उसको तो वैसा नहीं कर सकते। तो यहाँ पे गेम को प्ले कर रहे हैं और काफ़ी स्मूथ एक्सपीरियंस है। मतलब ये जो laptop है बहुत पुराना टाइप का है, देख सकते हो काफ़ी पुराना मॉडल है, बट यहाँ पे फिर भी बहुत अच्छे से ये गेम वगैरह चल रहा है। और इसमें सिर्फ दो जी बी रैम है मेरे laptop में, तो ये फिर भी उस हिसाब से तो काफ़ी अच्छी चल रही है। और इसमें और भी बहुत सारी एप्लीकेशंस जो है, बहुत सारी गेम जो है वो काफ़ी अच्छी चल रही थी। मैंने इसको ट्राई किया, यहाँ पर मैंने जो है एम एक्स प्लेयर वगैरह चला के देखा, कुछ कुछ यहाँ पे ऑनलाइन शोज़ वगैरह देखे, तो मतलब सब कुछ यहाँ पे ठीक ठाक चल रहा था। तो हटाते हैं इन बातों को और कंसंट्रेट करते हैं गेमिंग पे, बिकॉज मेरे को गेम्स खेले हुए काफ़ी टाइम हो गया है। बहुत पहले गेम्स खेला करता था, बट अभी आज वीडियो बनाने के बहाने में गेम्स खेलने को मिला है, तो काफ़ी मज़ा आ रहा है। और फिलहाल तो अभी गेम खेलूंगा, अभी ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल किया ही है मैंने गेम को, तो इसको थोड़ा सा खेलूंगा और भी यहाँ पे दो चार गेम्स और इसको डाउनलोड करूँगा और खेलूंगा, बिकॉज लैप, laptop में तो मेरा यहाँ Smart TV इंस्टॉल हो ही चुका है। अब इसको मैं एज ए यहाँ पे Smart TV की तरह ही यूज़ करने वाला हूँ, बिकॉज मेरे पास Smart TV तो है बट पर्सनल नहीं है, घर का है। तो अभी ये मेरा पर्सनल टीवी हो गया, अभी मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ।
तो गाइज़ मैंने आपको बता दिया कि कैसे आप इस तरह के पुराने कंप्यूटर या laptop को यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हो एक Smart TV में। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा और इस वीडियो को आप जरूर से लाइक कर दीजिएगा, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसी के साथ मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।